इंडियन Airforce का जो फेज टू है 11 जनवरी से स्टार्ट होगा, यानी कि अगला महीना में 11 तारीख से Airforce का फेज टू स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको अपना पूरा documents को रेडी कर लेना है कि क्योंकि अब आपके पास Time बहुत कम रह गया है। आधार में एक बार देख लीजिएगा, कहीं पर आपका डीओबी में कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है, आपका मैच कर रहा है पासिंग सर्टिफिकेट से, एडमिट कार्ड से आपका क्लास ट्वेल्व का एडमिट कार्ड से मैच करना चाहिए, क्लास टेंथ का मार्कशीट, क्लास ट्वेल्व का मार्कशीट से आपका आधार का ऑल चीज़ आपका मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। क्योंकि देखिए जो आपका पहचान पत्र है वो आधार कार्ड ही रहेगा, जिससे आपका डीओबी को मिलाया जाएगा, ठीक, मिलाया जाएगा। जैसे मतलब कि गेट पर भी आपको देखा जाएगा वही चीज़ आपका फेज़ टू का एडमिट कार्ड, फेज़ वन का एडमिट कार्ड, ठीक, सब कुछ देखने के बाद वहाँ से आपको क्लियर किया जाएगा। तो वेरिफिकेशन बहुत तगड़ा होता है फेज़ टू में, बार बार आपको हर चीज़ में फॉर्म भरना है, ये भरना है, वो भरना है। तो अपना पूरा documents आप लोग रेडी कर लीजिए, एक फ़ाइल ख़रीद लीजिए मोटा, मतलब कि थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी वाला फ़ाइल लीजिए, फ़ाइल में ऑल documents को तैयार करिए और रेडी कर लीजिए। अब जिसका भी मान लीजिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका डीओबी में प्रॉब्लम है या आधार में कोई दिक्कत है उनका, तो आप आधार कार्ड में अब तो ऑनलाइन ही सुधार हो रहा है, ठीक, तो आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी छोड़कर अब आधार कार्ड में आप खुद से मतलब सुधार कर सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे वीडियो है जहां देखकर आप आधार अपना खुद से सुधार सकते हैं, ठीक। तो अगर आपको लग रहा है कि आधार कार्ड में कहीं पर भी कुछ प्रॉब्लम है तो आपका आधार 48 घंटे के अंदर सुधर जाएगा और आप डाउनलोड करके आधार निकाल भी सकते हैं, ठीक। अगर आपका कोई भी आधार कार्ड में प्रॉब्लम दिख रहा है तो मिसमैच कर रहा है तो ठीक। तो यहाँ पर देखिए फेज़ टू का एडमिट कार्ड है, ठीक, फेज़ टू का एडमिट कार्ड है और यहाँ पर आपको हम documents का पूरा मतलब कि बताएंगे कौन कौन सा documents आपको ले जाना है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है बताना। बहुत चीज़ यहाँ पर लिखा गया बट उतना आपको ले जाना नहीं है, जो ज़रूरी है उतना ही ले जाना है, ओके। तो नीचे pdf भी दे दी है, जितना चीज़ चाहिए उसका pdf नीचे दिए है, डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम में भी इसको डाल देंगे, फेज टू का जो टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन भी आप लोग चेक कर लीजिएगा, सारा जानकारी वहाँ पर भी रहता है, कौन सा ग्रुप है, क्या है क्या नहीं है, सब है। तो देखिए यहाँ पर बॉडी टैटू के बारे में बात करते हैं। बॉडी टैटू जिनके शरीर में बॉडी है, मतलब कि जिनके भी बॉडी में टैटू वगैरह है, यहाँ पर दो पैराग्राफ है, एक जिनके बॉडी में टैटू नहीं है वो वहाँ पर टिक मारते हैं, जब आपका वहाँ पर भरा जाएगा ये, मतलब कि अभी इसको कुछ नहीं करना है, वहाँ पर वहीं पर सब कुछ करिएगा आप लोग। पूरा इंस्ट्रक्शन जब मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको छोटा सा टिक मारना है, जिनके बॉडी में टैटू नहीं है उनके लिए है, जिनके बॉडी में टैटू है वो यहाँ पर बगल में साइन करेंगे, छो-, छोटा सा टिक मारेंगे और यहाँ पर टाइप ऑफ टैटू डालेंगे और नीचे यहाँ पर साइज वगैरह और लोकेशन ऑन बॉडी, बॉडी पर टैटू कहाँ है यहाँ पर वो फील करेंगे।
देन यहाँ पर प्लेस लिखेंगे, डेट डालेंगे, ठीक, ये सारा भरेंगे। अब यहाँ पर देखिए कॉन्सेंट फॉर्म में जिनका एज 18 से कम है और जिनका एज 18 प्लस है, ये सारा जानकारी आपको वहाँ पर भरना है, यानी कि यहाँ पर खुद मत भरिएगा, ठीक। वहाँ पर जाकर आपको सारा जब गाइडलाइन वहाँ मिल जाएगा देन आपको फॉर्म को फिल करना है, वहीं पर आपको यहाँ पर करेंगे, ठीक। तो कुछ ऐसा चीज़ है जो आपसे छूट जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा, तो अभी आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। इसका दो आप print out admit card phase two का आप दो प्रिंट आउट या चार, तो हम बोलेंगे चार निकाल लीजिएगा। फ़ेज़ टू का आपको चार प्रिंट आउट निकाल कर जाना है, क्योंकि इसका ज़रूरत पड़ सकता है आपको। कहीं पर मान लीजिए कि कंसेंट फॉर्म भरते वक्त आपसे कोई गलती ही हो जाए तो एक आपके पास रहना चाहिए। अब तो वहाँ प्रिंट आउट निकलवाने तो नहीं जाएंगे, अगर आपके पास चार रहेगा तो एक गलत भी होगा तो कोई बात नहीं, फिर एक आपके पास है जहाँ से आप भर सकते हैं फिर से। तो आपके पास चार फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट कलर में रहना चाहिए, कलर में ही करा लीजिएगा, okay. Black black and white भी चलेगा आपका, बट कलर में रहेगा तो और बेटर रहेगा, ठीक। और आपको देखते हैं नीचे अब क्या क्या सीन है, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए आपका पूरा देख लीजिए आप लोग, ओके। तो यहाँ पर देखिए colour print out of admit card phase two, PDF भी नीचे दिए हैं जहाँ से डाउनलोड करके आप देख सकते हैं, ओके। तो कलर में मतलब कि प्रिंट आउट आपका फ़ेज़ टू का, उसके बाद क्या है कि वेरीफाइड आपका एडमिट कार्ड फ़ेज़ वन का, जैसे कि आपका सील वहाँ पर स्टैंप लगना, जो फ़ेज़ वन का आप एग्ज़ाम देने गए थे तो नीचे देखिएगा आईएफ का स्टैंप लगा होगा, सील जिसको बोलते हैं, नीचे नीचे की तरफ आईएफ का सिग्नेचर होगा, बगल में राइट में देखिएगा सिग्नेचर होगा, और इधर जो बाएं साइड में आपका आईएफ का स्टैंप लगा होगा और फोटो के नीचे आपका आईएफ का स्टैंप लगा होगा। डैट मीन्स कि आपका फ़ेज़ वन का एडमिट कार्ड पूरी तरीके से वेरीफाइड है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मिला लीजिएगा अपना एडमिट कार्ड देखकर कि स्टैंप है, आईएफ का सिग्नेचर वगैरह है ना। उसके बाद आपका फ़ेज़ वन का एडमिट कार्ड हो गया, फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड हो गया। फ़ेज़ वन का जो एडमिट कार्ड होगा उसका आपका प्रिंट आउट आपको एक भी ले जाएंगे तो चल जाएगा, बस उसको देखना है, देखने के बाद उन लोग छोड़ देंगे आपका, ठीक। बट फ़ेज़ टू का चार फोटो कॉपी, फ़ेज़ वन का आपको एक फ़ोटो कॉपी कराना है, और आपका एक रहना चाहिए जो फॉर्म अप्लाई करते वक्त आप मतलब कि एप्लीकेशन फॉर्म होना चाहिए। जब आप Airforce के लिए अप्लाई किए थे तो साइबर कैफ़े से आपको प्रिंट आउट मिला होगा, उसको लेकर जाना है, उसको कॉपी वगैरह मत कराइएगा, जो है जैसा है उसको लेकर चले जाना है। देन चलते हैं आगे की तरफ, क्या क्या चाहिए आपका। उसके बाद आपको क्लास टेंथ का मार्कशीट चाहिए, यानी कि सीबीएसई और स्टेट बोर्ड दोनों के लिए कंपलसरी है। क्लास टेंथ का मार्कशीट, और यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट कन्फ्यूजन में होंगे कि सर पासिंग सर्टिफिकेट क्या टेंथ का होगा। टेंथ का पासिंग मतलब कि पासिंग सर्टिफिकेट नहीं होता है, चाहे आपका बोर्ड हो या चाहे आपका सीबीएसई हो। क्लास टेंथ में आपका मार्कशीट ही सब है, ओके। देन आप चलते हैं ट्वेल्व क्लास के ऊपर, तो क्लास ट्वेल्व का आपका मार्कशीट चाहिए और सीबीएसई वालों के लिए पासिंग सर्टिफिकेट, ओके। तो सीबीएसई वाले के लिए पासिंग सर्टिफिकेट अवेलेबल है, अपना स्कूल से आप लोग ले सकते हैं, ठीक। अगर आप नहीं लिए हैं तो जाकर आप स्कूल से अपना पासिंग सर्टिफिकेट ले सकते हैं सीबीएसई वाले, और साथ में आपका एडमिट कार्ड भी चाहिए। एडमिट कार्ड बोर्ड के लिए भी चाहिए आपका, स्टेट बोर्ड और सीबीएसई दोनों के लिए चाहिए एडमिट कार्ड, क्योंकि वहाँ पर आपका जो सेंटर नंबर है और आपका स्कूल नंबर, स्कूल कोड जो भी रहता है वो सब सेंटर कोड, स्कूल कोड आपका जो भी रहे सब आपका एडमिट कार्ड पर लिखा रहता है। तो एडमिट कार्ड इसीलिए कंपलसरी कर दिया गया है कि वहाँ से आपका सेंटर नंबर डालकर भी वेरीफाई किया जा सकता है क्या। तो सारा कुछ मतलब कि मांगा गया Airforce की तरफ से। देखिए यहाँ पर ओरिजिनल यहाँ पर बोला गया कि original and self attach photo copy of admit card of twelve class, यानी कि क्लास ट्वेल्व का आपका एडमिट कार्ड का ओरिजिनल और साथ में फ़ोटो कॉपी कैरी करना चाहिए। एक चीज़ बता दें आपको, जितना भी आपका सर्टिफिकेट होगा क्लास टेंथ का चार फ़ोटो कॉपी आपका साथ में ओरिजिनल और क्लास ट्वेल्व का चार फ़ोटो कॉपी मार्कशीट का साथ में ओरिजिनल भी कैरी करेगा, यानी कि साथ में ओरिजिनल भी ले जाना है, भूल कर भी मत छोड़िएगा घर पे। साथ में ओरिजिनल और चार फ़ोटो कॉपी हर सर्टिफिकेट का। उसके बाद पासिंग सर्टिफिकेट का भी आप ओरिजिनल ले जाएंगे, साथ में चार फ़ोटो कॉपी। एडमिट कार्ड का भी चार फ़ोटो कॉपी साथ में ओरिजिनल भी ले जाएंगे। आधार कार्ड का भी बता दें आपको चार फ़ोटो कॉपी करा लेना है, साथ में ओरिजिनल ले जाएंगे, ओके। ये सब चीज़ है जो आपको चार चार फ़ोटो कॉपी करा कर ले जाना है। अब साथ में क्या और चाहिए आपको, एनसीसी अगर आप मतलब कि किए हैं, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है एनसीसी का, ए बी सी कोई भी हो, यहाँ पर क्लियर लिखा गया कि self attach photo copy of NCC A B C certificate if applicable, अगर आपके पास है तो कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक। अगर आपके पास एनसीसी का है तो वहाँ पर लेकर जाएंगे तो आपको बढ़िया मतलब कि नंबर बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ए बी सी का सर्टिफिकेट ओरिजिनल और साथ में चार फोटो कॉपी एनसीसी वाला सर्टिफिकेट का भी चार प्रिंट आउट और ओरिजिनल कैरी करना चाहिए। अब आपको क्या और चाहिए इसमें, तो अगर आपका जो भी पिताजी या कोई भी घर से यानी कि Airforce में जॉब करता है, रिटायर हो गया है, तो उनका भी documents को आपको डाउनलोड करना है सीएसबी के वेबसाइट से और लेकर ओरिजिनल और चार फ़ोटोकॉपी जाना पड़ेगा। और आगे यहाँ पर और चीज़ दिया गया है कि जो आपका काम करेगा, जैसे S R T D F T होता है तो आपका पेंसिल और पेन का काम पड़ता है, तो पेंसिल का यूज होगा वहाँ पर, तो एक, एक, एक पेंसिल आपका एक यानी कि दो बॉल पेन आपका ब्लू और ब्लैक दो दो रहना चाहिए दोनों में, दो ब्लैक लीजिएगा, दो आपका ब्लू बॉल पेन होना ज़रूरी है, इरेजर यानी कि रबड़, एक कटर आपका, और आपका एक गुल होना चाहिए, गुल स्टिक साटने के लिए, फ़ोटो वोटो चिपकाने के लिए आपका गुल होना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर फिर मांगना पड़ेगा आपको। तो गुल ले लीजिएगा अपना, गुल स्टिक और एक स्टेपलर, सारा documents को जब सब कुछ हो जाए तो उसको अटैच करके पिन मार दीजिएगा, ओके। तो इतना चीज़ चाहिए और बाकी pdf नीचे दे दी है, इतना ज़रूरी है, बस इतना ले जाना है और कुछ नहीं आपको ले जाना है, ठीक। तो I hope कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक। पासिंग सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो ले जाइएगा, नहीं है तो फिर भी आपका चलेगा, ओके। बस आई एडमिट कार्ड आप रखिएगा। दस फोटो भूल ही गए थे, दस फोटो अपना, ठीक, जो फेज वन में आपका जो फ़ोटो था उसी के अकॉर्डिंग आपको दस फ़ोटो लेकर जाना है। अब ये ज़रूरी नहीं कि आप उसी अकॉर्डिंग ले, अगर आपके पास वो फ़ोटो नहीं है तो आप नया भी ले जा सकते, बट एक महीने वो पुराना होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ऐसा सीन है कि अगर आपके पास फेज वन वाला फ़ोटो है तो दस फ़ोटो कॉपी आपको ले जाना है, यानी कि पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको दस लेकर जाना है। हम फ़ोटो कॉपी बोल दिए थे, सॉरी। तो फ़ोटो आप दस लेकर जाइएगा, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो दस आपका होना चाहिए, ठीक। अब बहुत सारे बोलेंगे कि सर वहाँ पर डेट ऑफ फ़ोटो नहीं लिखा गया है, तो क्या करेंगे? कोई जो मतलब कंपलसरी नहीं है कि आपका डेट ऑफ फ़ोटो वहाँ पर चेस्ट पर रहेगा तो ही वहाँ पर वैलिड है, ठीक। बस आपका फेज वन का है ना वहाँ पर चलेगा, नया भी है वो भी चलेगा आपका। तो बस कुछ ही दिनों में Nda के लिए फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके पहले क्या करना है कि आपको एक सेट मारना चाहिए परीक्षा पर जाकर। कूपन कोड आपको पता है, ARAWALA50 कूपन कोड, लिंक ऐप का डिस्क्रिप्शन में परीक्षा का डाल दिए हैं। जैसे ही आप जाइएगा डाउनलोड करके कूपन कोड यूज करने के लिए बोलेगा तो ARAWALA50 डालिएगा, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट बनेगा आपका और Nda का आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि अभी आपको पता चलेगा, जैसे ही सेट मारिएगा तो प्रिपरेशन से पहले आपको पता चलेगा कि हमको कहाँ पर ज़्यादा मेहनत करना है, यानी कि फिजिक्स या मैथ या इंग्लिश। उसके बाद आप तैयारी स्टार्ट करिए लगाने के बाद, और उसके बाद जब तैयारी आपका कंप्लीट हो जाए तो परीक्षा से पहले एक बार मारिएगा, तब देखिएगा दोनों में काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में कूपन कोड ARAWALA50 से देख लीजिए।